कुलधरा गांव ब्राह्मणों के क्रोध का प्रतीक, जहां आज भी लोग जाने से डरते हैं।
हाँ जी, कुलधरा गांव में अभी रात को समय में गांव के अंदर कोई नहीं रहते हैं, लेकिन ये लोग बोलते हैं कि यहाँ रात के समय में कुलधरा के अंदर भूत होते हैं।
rajasthan के जैसलमेर शहर से अठारह किलोमीटर दूर स्थित कुलधरा गांव आज से पाँच सौ साल पहले छह सौ घरों और पचासी गांव का पालीवाल ब्राह्मणों का साम्राज्य ऐसा राज्य था जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। रेगिस्तान के बंजर धोरों में पानी नहीं मिलता, वहां पालीवाल ब्राह्मणों ने ऐसा चमत्कार किया जो इंसानी दिमाग से बहुत परे था। उन्होंने जमीन पे उपलब्ध पानी का प्रयोग नहीं किया, न बारिश के पानी को संग्रहित किया, बल्कि रेगिस्तान के मिट्टी में मौजूद पानी के कण को खोजा और अपना गांव जिप्सम की सतह के ऊपर बनाया। उन्होंने उस समय जिप्सम की जमीन खोजी ताकि बारिश का पानी जमीन सोखे नहीं, और आवाज के लिए गांव ऐसा बनाया कि दूर से अगर दुश्मन आए तो उसकी आवाज उससे चार गुना पहले गांव के भीतर आ जाती थी। हर घर के बीच में आवाज का ऐसा मेल था जैसे आज के समय में टेलीफोन होते हैं। जैसलमेर के दीवान और राजा को यह बात हजम नहीं हुई कि ब्राह्मण इतने आधुनिक तरीके से खेती करके अपना जीवन व्यापन कर सकते हैं, तो उन्होंने खेती पर कर लगा दिया और पालीवाल ब्राह्मणों ने कर देने से मना कर दिया। इसके बाद दीवान सलीम को गांव के मुखिया की बेटी पसंद आ गई, तो उसने कह दिया, या तो बेटी दीवान को दे दो या सजा भुगतने के लिए तैयार रहें। ब्राह्मणों को अपने आत्मसम्मान से समझौता बिल्कुल बर्दाश्त नहीं था, इसलिए रातों रात पचासी गांव की एक महापंचायत बैठी और निर्णय हुआ कि रातों रात कुलधरा खाली करके वो चले जाएंगे। रातों रात पचासी गांव के ब्राह्मण कहां गए, कैसे गए और कब गए, इस चीज का पता आज तक नहीं लगा। पर जाते जाते पालीवाल ब्राह्मण श्राप दे गए कि यह कुलधरा हमेशा वीरान रहेगा, इस जमीन पे कोई फिर से आके नहीं बस पाएगा। आज भी जैसलमेर में जो तापमान रहता है गर्मी हो या सर्दी, कुलधरा गांव में आते ही तापमान में चार डिग्री की बढ़ोतरी हो जाती है। वैज्ञानिकों की टीम जब पहुंची तो उनके मशीनों में आवाज और तरंगों की रिकॉर्डिंग हुई, जिससे यह पता चलता है कि कुलधरा में आज भी कुछ शक्तियां मौजूद हैं जो इस गांव में किसी को रहने नहीं देती। मशीनों में रिकॉर्ड तरंग ये बताती हैं कि वहां मौजूद शक्तियां कुछ संकेत देती हैं। आज भी कुलधरा गांव की सीमा में आते ही मोबाइल नेटवर्क और रेडियो काम करना बंद कर देते हैं, पर जैसे ही गांव की सीमा से बाहर आते हैं मोबाइल और रेडियो शुरू हो जाते हैं। आज भी कुलधरा शाम होते ही खाली हो जाता है और कोई इंसान वहां जाने की हिम्मत नहीं करता।